इमाचल प्रदेश कॉंग्रेस सिवातल के अध्यक्ष अनुराग शर्मा का कहना है कि राज्य की भाजपा सरकार पूर्व में रही कॉंग्रेस सरकार के विकास कार्यों के रिबन काट रही है जबकि सरकार की दो वर्षों में एक भी बड़ी उपलब्दी नहीं है यह बात उन उन्होंने आज मंडी में आयोजित पत्रकार भारता को संभोधित करते हुए कही अनुराग शर्मा ने कहा कि प्रदेश में आज माफिया राज हावी हो रहा है कानुन विवस्ता पूरी तरह से चर्मरा गई है और चिट्टे जैसे नशीले प्रदार्थों का प्रचलन भढ रहा है उन्होंने कहा कि भाजपा की सरकारे जुमलोगी सरकारे हैं और लोगों के साथ जुमले बाजी करके सत्ता में आना भाजपा का काम है इस से पहले अनुराग शर्मा ने मंडी जीला कौन्गर। सेवादल के पतादीकारियों के साथ बैठek की और संगठन की मजबूत इस दोरान उन्होंने मेरा लक्ष्य मेरा बूत अभियान का भी विदिवत रूप से आगाज किया। अन्य पदादिकारी भी मौजूद रहे। पूरे परदेश में कानुन विस्ता का बहुत बुरा हाल है। नशा खोरी जो इस तरह से बढ़ गई है कि पूरे परदेश में आज चिट्टा जो एक एक ऐसा विशैला पदार्थ हमारे समाज और हमारे युवाओं को खराब कर रहा है। सडकों की हालाद आप देखिए पहले शिमला से बंडी आने में तीन घंटे लगते थे अब पांच घंटे लगते हैं। गायों की स्ट्रक्शन के उपर बहुत बड़े इनके नारे दिये जाते हैं। में कल जब हम लोग शिमला से चले तो ऐसा कोई स्थान नहीं दिखा जहां पर खुली लोग से गाये नहीं गूम रही हैं। और उसके उपर क्रोड़ रुपे आइन लोग ने खाया भी और इनके जो गोस्ट्रक्शन के नाम पर बड़े बड़े सेवा के अंदर बने हैं। उन लोग के अगर आप घर देखें, उनकी कोठी आँ देखें, लाखो क्रोड़ रुपे कोठी उनकी बनी हुई हैं। दो तारीक से लेके नौ तारीक तक पुरा सब्ता जो है, जिलावार, ब्लॉक्स तरपर और बूस तरपर सुष्टा बिहान चलाएगा, परद्यात्राइएं करेगा, और संगोश्चियां करेगा। इसके साथ साथ मेरा लक्षे मेरा बूत, आज इसका आगाज एक कांगले सिवदल दौरा हमाचर परदेश में किया गया है आज से, हर जो कारेकरता हमारे सिवदल का है, उसका कारेशेली, मेरा लक्षे मेरा बूत, किस तरह से हम बूत पे उसको लेके जाएंगे कारेकरमों क अपने पार्टी के उसका यहां से आगाज किया गया आज ही विजिट करें बूशें ज्वेलर्स लुवर बजार सोलन संपर करें 01792-21404 लाइव टाइम्स टीवी के फेस्बुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा